ओम शांति। 22मार्च 2023। अभी पढ़ेंगे मीठे मीठे प्यारे प्यारे शिव बाबा की मुरली। मीठे बच्चे, देही अभिमानी हो रहना यही बड़ी मंजिल है। देही अभिमानी को ईश्वरीय संप्रदाय कहेंगे, उन्हें बाप और परमधाम के सिवाय कुछ भी सूझेगा नहीं। प्रश्न, किस एक बात की धारणा से भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए पूंजी जमा हो जाती है? उत्तर, श्रीमत पर अपने ऊपर तथा दूसरों पर उपकार करने से। उपकार वही कर सकता है जो पूरा देही अभिमानी बने, जिसकी बुद्धि शुद्ध हो। देह अभिमान में आने से अपकार हो जाता है और जमा हुई पूंजी खत्म हो जाती है, घाटा पड़ जाता है। क्रोध का भूत भी अपकार कराता है, इसलिए अपना स्वभाव बहुत मीठा बनाना है। गीत है, यह कौन आया आज सवेरे सवेरे मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार। ओम शांति। जब परमात्मा बाप आकर के जीव आत्माओं से मिलते हैं तो जीव आत्मा को अपना जीवपना भूल जाता है। उनको निश्चय हो जाता है कि हम आत्मा है और परमपिता परमात्मा की संतान है। बाकी जो कुछ हम देखते हैं यह देह सहित देह के सर्व संबंधों संबंध आदि यह तो याद करना ही नहीं है। बाप आती है बच्चों को वापस ले जाने के लिए। तुम चौंक उठते हो, यह क्या होता है? ब्रह्मा की अंधियारी रात पूरी हो सवेरा होता है। देह सहित देह के जो भी संबंध है वह टूट जाते हैं। तो चौंक गए हैं कि क्या हो गया है। ये पुरानी दुनिया देखने में नहीं आती है, बस बाप और परमधाम ही सूझता है। ये वंडर है ना। परंतु बाप को पूरा न पहचानने के कारण, बुद्धि योग न लगने के कारण देह अभिमान पूरा मिटता ही नहीं है। उनको हम बंदर संप्रदाय कहते हैं। जब हम देही अभिमानी बने तब ईश्वरीय संप्रदाय कहे। बंदर संप्रदाय का नारद के रूप में दृष्टांत है। वह भी भक्त था, झांझ बजाता था। उनको बाप ने दिखाया है कि देखो तुम बंदर संप्रदाय हो तो देही अभिमानी हो रहना बहुत मुश्किल है, बड़ी मंजिल है। भल पवित्र बनते ऐसे अच्छे और बुरे मनुष्य तो होते ही है। अब संन्यासी घर बार छोड़ते पवित्र बनते हैं, जो घर बार नहीं छोड़ने वाले हैं गृहस्थी व जाकर उन्हों को अपना गुरु बनाते हैं। कलयुग की दुनिया के सभी मनुष्य मात्र नास्तिक निधन के हैं। हे भगवान, हे परमपिता परमात्मा को पुकारते तो है, परंतु उनको जानते नहीं कि आखिर भी वह कौन है। पुकारते पुकारते वह थक पड़े हैं। कह देते हैं ईश्वर सर्वव्यापी है, बंदगी भी करते परंतु जानते नहीं है। यह तो समझने की बात है। भगवानुवाच गीता में भी भगवान है ना। यह है आसुरी संप्रदाय। भगवान ने क्यों कहा है कि तुम बंदर मिसल हो?
अपनी शक्ल तो आईने में देखो, भगवान को जानते नहीं है, ढूंढते रहते हैं, इसलिए मनुष्य को ही भगवान मिलना चाहिए। ढूंढते हैं परंतु मिलते नहीं। तो जब भगवान आए तब आकर अपना परिचय दे। गीता में पूरा निश्चय है। कहते हैं मैं रुद्र हूँ, मुझ रुद्र ने यह ज्ञान यज्ञ रचा है। अगर कहे श्री कृष्ण ने रचा तो कहे मैं श्री कृष्ण तुमको राजयोग सिखाता हूँ, परंतु श्री कृष्ण ज्ञान यज्ञ होता नहीं, यह तुम बच्चे ही जानते हो। बाकी तो सब मनुष्य मात्र आयरन एजड है, मुख से पत्थर ही निकालते रहते हैं। झूठ बोलने वाले के लिए कहते हैं इनका मुंह काला है। जब संन्यास धर्म की स्थापना होती है उस समय सृष्टि रजो है, तो भारत को पवित्रता थमाने लिए यह पवित्र धर्म की स्थापना होती है। उनको रजोगुनी संन्यास कहा जाता है। संन्यास जरूर करते हैं परंतु रजोगुनी वो कोई सतो प्रधान नहीं है। जब भारत कामचिता पर चढ़ जब भारत कामचिता पर चढ़ने से जलना शुरू हो जाता है तब ड्रामा में संन्यास का भी पार्ट है। उनको कोई सहज राजयोग नहीं कहेंगे, वह भगवान ने नहीं सिखाया था, वे तो भगवान को नहीं जानते। यह बड़ी भारी भूल कर दी है जो श्री कृष्ण को द्वापर में ले गए हैं। बाप बैठ भूले हुए मनुष्य को समझाते हैं, परंतु समझाने में बड़ी रिफाइननेस चाहिए। संन्यासी लोग कहते हैं आप संन्यास धर्म की निंदा करते हो, बोलो आकर समझो, पहले बताओ तुम निंदा किसको कहते हो। परमपिता परमात्मा जो सबका बाप है, गीता का भगवान है, उसने समझाया है, श्री कृष्ण ने नहीं। परमपिता परमात्मा ने आकर कहा है कि यह कलयुग का अंत है। मनुष्यों की बुद्धि जड़जड़ीभूत आसुरी बन गई है। यह है ही पतित आसुरी राज्य। सतयुग में है पावन दैवी राज्य। वह समझते हैं हम ही ईश्वर है, परंतु वो तो है नहीं। ईश्वर तो सभी का एक है जिसको सब याद करते हैं। ये समझने की बातें हैं, समझाना हो तो समझो, परंतु समझाने वाला बड़ा रिफाइन चाहिए। जिसमें क्रोध का भूत होगा वो क्या समझा सकेंगे। क्रोध का भूत, मोह का भूत, लोभ का भूत, छोटे बड़े भूत तो होते ही है। गंदी आदतें हैं। अच्छे अच्छे बच्चों से भी माया कुछ न कुछ करा देती है। यह सब देह अभिमान की शैतानी। देह अभिमान आया तो फिर जैसा बंदर हो जाता है, फिर वह मंदिर लायक बन न सके। तुम जानते हो मंदिर लायक देवी देवता ही बनते हैं, उन्हों के लिए ही मंदिर बनाया जाता है। सतयुग में तो सारी दुनिया को शिवालय कहा जाता है। सभी मंदिर में रहते हैं, सृष्टि ही पवित्र मंदिर बन जाती है। विश्व शिवालय बन जाता है जिसमें यथा राजा रानी तथा प्रजा सब पवित्र रहते हैं। तो कोई को बड़ा युक्ति से समझाना होता है। चूहा काटता भी है फिर फूंक भी देता है।
कुआ, चूहा काटता भी है, फिर फूक भी देता रहता है। उनमें यह अकल है। कोई संन्यासी आदि आए तो पहले युक्ति से उनकी महिमा करनी चाहिए। आओ संन्यासी जी, आप तो बहुत अच्छे हो जो संन्यास किया है, घर बार छोड़ा है। तुमको मालूम है दो प्रकार का संन्यास है। एक है घर बार छोड़ने का संन्यास, दूसरा है घर बार न छोड़ने का संन्यास। गृहस्थ व्यवहार में रहते राजयोग सीख स्वर्ग का मालिक बनना होता है। कभी सुना है? कहेंगे ये बात तो कोई भी शास्त्र में नहीं है। गीता में श्री कृष्ण का नाम डाल द्वापर में ठोक दिया है, तो समझेंगे कैसे? फिर चित्रों पर समझाना होता है, तुम्हारा है घर बार छोड़ने का, सभी तो नहीं छोड़ेंगे। प्रवृत्ति मार्ग है, तुमने प्रवृत्ति में रहते हुए फिर पांच विकारों का संन्यास नहीं किया है। हम कर रहे हैं, हमको मदद मिल रही है परमपिता परमात्मा की। ऐसे ग्रस्त व्यवहार में रहते पांच विकारों का संन्यास करने से हम स्वर्ग का मालिक बनेंगे। सतयुग में देवी देवताएं पवित्र थे, अभी नहीं है। कलयुग के बाद फिर सतयुग आना है। बाप ही आकर सतयुग स्थापन करते हैं। प्रवृत्ति में रहते कमल फूल समान पवित्र बनाते हैं। तुम कहते हो आग कपूस इकट्ठे रह नहीं सकते हैं, परंतु यहाँ रहते हैं। तुम्हारे पास प्राप्ति की एम ऑब्जेक्ट है, तुम्हारे पास प्राप्ति की एम ऑब्जेक्ट तो कुछ है नहीं। बेहद का बाप जब आते हैं तब पुरानी सृष्टि का विनाश और नई सृष्टि की स्थापना हो जाती है। यह ज्ञान हमको मिलता ही है नई दुनिया के लिए। बाप कहते देह सहित जो भी तुम्हारे संबंध आदि है सबको भूल अपने को देही समझ मुझे याद करो। यह हमारा राजयोग है सतोप्रधान, वह तो है तमोप्रधान। फिर तमोप्रधान से सतोप्रधान सृष्टि जरूर बननी है। सतोप्रधान बनाने वाला रचयिता बाप ही ठहरा। हम उस बेहद के बाप से सीख रहे हैं। भगवान एक है, ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी देवता कहा जाता है। उनसे नीचे तबके वालों को मनुष्य कहा जाता है। भगवान रहते ही है परम धाम में, हम आत्मा भी वहाँ रहती है। ऐसे रिफाइनेंस से समझाया है, समझाना है, परंतु योग पूरा नहीं है तो धारणा नहीं होती है। बाबा जो समझाते हैं वह किसी किसको याद थोड़ी पड़ता है। भल कोई बच्चे कहे हम याद करते परंतु बाबा मानते नहीं है। अगर तुम याद करते हो तो बुद्धि शुद्ध होनी चाहिए और धारणा अच्छी होनी चाहिए। धारणा है तो फिर करानी भी है, उपकार करना है। तुम जानते हो बाप आकर सब पर उपकार कराते हैं। माया रावण अपकार करते हैं। बाप आकर एक ही बार इतना उपकार करता है जो इक्कीस जन्म हमारा उपकार हो जाता है। उपकार कहो अथवा कृपा आशीर्वाद आदि जो कहो, द्वापर में फिर अकृपा शुरू हो जाती है। रावण अपकार करते हैं, श्रीमत से ही तुम कोई का भी उपकार कर सकेंगे। फिर देह अभिमानी बनो तो उपकार करना शुरू कर देते होंगे।
उपकार करने से भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए पूंजी जमा होती है। उपकार करने से जो जमा हुआ होता है वह भी खत्म हो जाता है। जबकि उपकार करना जानते हैं तो करना है, उपकार करना नहीं जानते हैं तो जन्म, उपकार करना नहीं जानते तो जरूर अपकार ही करेंगे। आसुरी मत पर मनुष्य हर एक एक मनुष्य हर एक एक दो पर अपकार ही करते हैं, काम कटारी चलाते हैं। बाप को भूला, उपकार करना भूला तो वह भी अपकारी जरूर बनेगा। सेकंड में उपकार, सेकंड में फिर उपकार कर देते हैं। अच्छे अच्छे बच्चे कितने उपकारी थे, उपकार करने की शिक्षा जानते थे, अपने ऊपर भी अपकार करते थे तो औरों पर भी करते थे। फिर माया ने, फिर माया के चक्र में आकर भागंती हो गए, उपकारी बन पड़े। कितना उपकार करते हैं मनुष्य, समझते कुछ तो होगा जो भागे हैं, हम फिर कैसे जाए, उल्टी सुल्टी बकवाद आकर करते हैं। गोया जो उपकार करते खाता जमा किया सो फिर उपकार करके अपने खाते को मिट्टी में मिला दिया। ऐसे बहुत हुए हैं और होते रहेंगे। देखो, जिसने उपकार किया वही फिर देह अभिमान में आने से अपकारी बन पड़ा है। मनुष्य मनुष्य पर अपकार ही करते हैं, अपकार कोई कर न सके जब तक श्रीमत पर न चले। अपकार कराने वाली रावण मत है। अभी अभी श्रीमत, अभी अभी रावण मत पर चल पड़ते हैं। क्रोध का भूत आया और उपकार कर लिया, अपकार कर लिया, बाप पर अपकार का कलंक लगा दिया, निंदा करा दी। बाप क्या कहेंगे, ईश्वरीय औलाद ऐसे होते हैं? वह फिर दिल से उतर जाते हैं। कोई को, कोई का भूत निकल जाता है तो फिर महिमा भी करते हैं। क्रोध बहुत खराब है, इसलिए बाबा हमेशा कहते हैं मीठे मीठे स्वभाव वाले बनो। क्रोधी टेम्पर अज्ञान है। बाप समझाते हैं ममत्व को बिल्कुल छोड़ना है। ममत्व टूटते टूटते जब अंत का समय आएगा तब संपूर्ण बनेंगे। रेस है ना, बच्चे जानते मम्मा बाबा पहले पहुँचते हैं तो उनकी मत पर चलना चलना फॉलो करना चाहिए, धारणा करनी चाहिए। माँ बाप के दिल पर चढ़ेंगे तो तख्त पर भी बैठेंगे। अपने से पूछना है कि हम लक्ष्मी को वरने अर्थात माँ बाप के तख्त पर बैठने लायक बने हैं। अगर समझते हैं हमारे में क्रोध है तो वह कभी दिल पर चढ़ न सके, न भविष्य में महाराजा महारानी बनेंगे। कदम कदम पर श्रीमत पर चलना है। अगर ट्रेटर बन पड़े तो जाकर चंडाल बनेंगे। हुबहू कलब पहले वाली बातें बाबा रोज रोज सुनाते रहते हैं, उनमें कहा भी फर्क नहीं पड़ सकता। कितना ज्ञान का नशा रहना चाहिए, परंतु जो सर्विस पर होंगे उनको रहेगा, जैसी सर्विस करते हैं उनको फल जरूर मिलता है। नंबर वन है नॉलेज देना, उसमें बहुतों को सुख दे चक्रवर्ती बनना, चक्रवर्ती बनाना है, औरों को बनाएंगे। सर्विस की युक्तियां तो बहुत अच्छी बताई जाती है, कहाँ भी सर्विस हो सकती है, फिर करके सौ में से एक जगेगा। मेहनत का काम है। ऐसे ऐसे रात दिन बाबा का विचार सागर मंथन चलता है, अनेक प्रकार के विचार चलते हैं, कितने विघ्न पड़ते हैं। विश्व को पवित्र स्वर्ग बनाना है, उसके लिए अथाह ख्यालात चलते हैं। ख्यालात करते करते रात से सुबह हो जाती है। इसलिए गाया हुआ है नींद को जीतने वाले। बाबा को कभी कभी तो नींद ही नहीं आती। बच्चों को विश्व का मालिक बनाना है तो इतना फिक्र रहता है। तुम बच्चों को भी इतना फिक्र रहना चाहिए कि हम श्रीमत पर कहाँ तक चलते हैं। बाप दादा संग हम बच्चों को ही कुल्ला कंधा देना है, सारी पुरानी दुनिया को रवाना कराना है। अच्छा, मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, कभी भी रावण की मत पर चल देह अभिमान में आकर बाप का अपकार नहीं करना है, निंदा नहीं करानी है, श्रीमत पर अपना तथा सर्व का उपकार करना है। क्रोध का भूत प्रवेश होने नहीं देना है, बहुत मीठा स्वभाव बनाना है, युक्ति से सेवा करनी है। वरदान, संपर्क में आने वाली आत्माओं को सदा सुख की अनुभूति कराने वाले मास्टर सुखदाता भव। आप सुखदाता के बच्चे मास्टर सुखदाता हो, इसलिए सुख का खाता जमा करते रहो। सिर्फ यह चेक नहीं करो कि आज सारे दिन में किसी को दुख तो नहीं दिया, लेकिन चेक करो कि सुख कितनों को दिया। जो भी संपर्क में आए आप मास्टर सुखदाता द्वारा हर कदम में सुख की अनुभूति करें। इसको कहा जाता है दिव्यता व अलौकिकता। हर समय स्मृति रहे कि इस एक जन्म में इक्कीस जन्मों का खाता जमा कराना है। स्लोगन है, एक बाप को अपना संसार बना लो तो अविनाशी प्राप्तियां होती रहेंगी। एक बाप को अपना संसार बना लो तो अविनाशी प्राप्तियां होती रहेंगी। अच्छा, ओम शांति।